सब्सक्राइब करें नौलेश्टेशन चैनल को और लेटेस्ट अबडेट पाने के लिए बैल आइकन पर क्लिक करें नमस्कार दोस्तों एक फिर से आपका श्वागत है यूट्यूब के इस चैनल में जिसका नाम है नौलेश्टेशन सबसे पहले मैं उन सबी लोगों का बहुत भुए धनवात करूंगा जिन्नों नहीं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है और दोस्तों अगर अभी तक आपने नौलेश्टेशन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिएगे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके नौलेश्टेशन चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथे साथे सब्सक्राइब बटन के राइट हंड साइड में दिएगे बेल आइकन पर क्लिक करके नौल इस्टेशन चैनल से रिलेटेड सारी नोटिफिकेशन आपने मोबाइल में सबसे पहले प्राउब कर सकते हैं चले दोस्तों कुछ नया सीख लेते हैं दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने Android मोबाइल में Gmail अकाउंट को रिमूव कर सकते हैं यहनिकि आप अपने मोबाइल को Gmail अकाउंट से लगाउट कर सकते हैं उसके लिए पहले आपको अपने मुबाइल के Gmail application क्लिक करना है, तो मैंने Gmail account पर यहां पर क्लिक कर लिया, उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको Left hand पर टॉप कॉरणर में आपको यहां पर देखने को मिल जाता है, त्री लाइन इस पर आपको यहां पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर आपको नीचे आना है नीचे आने के बाद यहां पर आपको देखने को मिल जाता है setting option को यहाँ पर आपको setting पर क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी mobile में जितने भी Gmail ID आपने मोबाईल से जोड रखी है वो सारी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है उसके बाद आपको दोस्तों यहाँ तॉप राइट कारणर में त्री देखने को मिल जाएगा यहां पर आपको क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद यहां आप से पूछा जाएगा कि मैनेज आउंट इस पर आपको क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर जितने भी जीम आड़ी आपकी यहां पर ओपन है इस मोबाइल के सांच इस ID को जसी मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ दोस्तों यहाँ पर आप से पूछेगा कि रिमूब एकाउंट और नॉट इप प्रेस एर रिमूव दा एकाउंट विल बी रिमूव एकाउंट आपको यहाँ वाइल से रिमूव हो जाएगा दोस्तों और दूसरा तरीका दोस्तों यह है कि आप अपने मोबाइल की Android मोबाइल की सेटिंग में जाकर यहाँ पर सेटिंग में जा सकते हैं वहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखनों को मिल जाता है एक ओप्षन उसर एक श si एहाँ देखने को मिल जाता है आपको मेरा यह वी डियो कैसा लागा नीचे दिये के comment box में आप मुझे बता सकते हैं आप मुझे अपना feedback दे सकते हैं जिससे मैं अपने वीडियो को improve कर सकूँ और अगर आपको मिला वीडियो पसंद आया हो तो like करिएगा दोस्तों, share करिएगा अपने friends और family के साथ ताकि और भी लोग इस वीडियो का लाव उठा सके हैं तो बस आज के वीडियो में इतना ही जै हिंद जै भारत